नमस्कार, Rajasthan Current Affairs 2 फरवरी 2023। दोस्तों स्वागत है आप सभी का Rajasthan Current Affairs की आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज है 2 फरवरी 2023 और आज से संबंधित Rajasthan Current Affairs के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप इस वीडियो को पेशेंस बनाकर अंत तक जरूर देखना, हम आपका साथ जरूर अंत तक निभाएंगे। ठीक है, कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था जिसका सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना था, लेकिन अफसोस की बात है कि आज भी सही जवाब नहीं आया इसका। ठीक है, मैंने आपसे पूछा था कि शिक्षा मंत्रालय की all India survey on higher education 2020-21 report के अनुसार देश में कॉलेजों की संख्या में राजस्थान का कौन सा जिला दूसरे स्थान पर आया है। ठीक है, दूसरे स्थान के बारे में पूछा था तो आपको बताना था सीकर जिला, लेकिन अफसोस की बात है किसी ने भी इसका सही जवाब नहीं दिया। ठीक है, दूसरे स्थान पर सीकर जिला आया था। ठीक है, चलिए राजस्थान के अंदर दूसरे स्थान पर सीकर जिला आया था और पहले स्थान पर जयपुर आया था। ठीक है, चलिए तो दोस्तों मैं आज इस वीडियो में लास्ट में आपसे एक प्रश्न पूछूंगा जिसका सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। जिसका भी सही जवाब होगा उसका नाम मैं अगली वीडियो में फिर से लूंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों पहला प्रश्न है आज का करंट अफेयर का कि राजस्थान में यातायात प्रबंधन में सुधार के लिए इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया गया है। इसके लिए राज्य सरकार ने कितने करोड़ रुपए की अतिरिक्त बजट स्वीकृत किया है? तो दोस्तों हाल ही में राजस्थान में यातायात प्रबंधन में सुधार के लिए इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया है। इसके लिए राज्य सरकार ने दोस्तों कितने एक सौ पॉइंट नौ नौ करोड़ रुपए की अतिरिक्त बजट स्वीकृत की है। ठीक है, इसके बारे में डिटेल से बात करें तो दोस्तों राजस्थान में यातायात प्रबंधन में सुधार के लिए एक सौ पॉइंट नाइन नाइन करोड़ रुपए की मंजूरी मिल चुकी है। राजस्थान सरकार ने राज्य की सड़कों पर यातायात के बढ़ते दबाव और दुर्घटनाओं पर अंकुश के लिए इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट लागू किया है। ठीक है, system in I T A M S यानी कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट लागू किया है। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने I T M S के लिए एक सौ पॉइंट जीरो, एक सौ पॉइंट नाइन नाइन करोड़ रुपए की अतिरिक्त मंजूरी दी है। ठीक है, वाहन का आवागमन अधिक व्यवस्थित करने के लिए इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया गया है। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म मैंने आपको बताई दी कि I T M S की full form integrated traffic management system है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यानी कि राज्य पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का गठन भी प्रस्तावित किया गया है और state road safety institute Jaipur में बनाने के लिए भी घोषणा की गई है राज्य सरकार के बजट 2022-23 के अंदर। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न की।
तो दोस्तों दूसरा प्रश्न है कि रणथंभौर नेशनल पार्क की सीमा से सटे ग्राम टोडरा दोलाड़ा में सर्दी के कारण 10 जनवरी 2023 को कौन से बाघ की मौत हो गई? तो दोस्तों ये 10 जनवरी 2023 का प्रश्न है, ये डिले हो गया था इसलिए हमने इसको नहीं ले पाए। लेकिन दोस्तों एक बागिन है, उसका नाम है 140, इसकी क्या हो गई है, बागिन टी 140 की मृत्यु हो गई है सर्दी के कारण। ठीक है, इसके बारे में बात करें तो रणथंभौर नेशनल पार्क में बागिन टी वन फोर्टी की मौत हो चुकी है। रणथंभौर नेशनल पार्क की सीमा से सटे ग्राम टोडरा दोलाड़ा में सर्दी के कारण 10 जनवरी 2023 को बागिन टी वन फोर्टी की मौत हो गई। इस पार्क में बाघों की संख्या सतहत्तर, जिसमें से 25 बागिन, 24 बाघ और 28 शावक होते हैं, शावक थे। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं तीसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की। तो दोस्तों जनवरी माह की शिक्षा विभाग रैंकिंग में राजस्थान के कौन से जिले ने पहला स्थान प्राप्त किया है? तो दोस्तों आपसे पूछ लेगा कि जनवरी माह की शिक्षा विभाग रैंकिंग में राजस्थान के कौन से जिले ने पहला स्थान प्राप्त किया है? तो दोस्तों पहला स्थान प्राप्त करने वाले हैं अपने सीकर जिला। ठीक है, सीकर जिले ने पहला स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, चलिए शिक्षा विभाग रैंकिंग जनवरी माह में राजस्थान के जिलों के स्थान निम्न प्रकार है। सीकर ने पहला स्थान प्राप्त किया है डेढ़ सौ में से अट्ठावन पॉइंट चार आठ अंक के साथ। ठीक है, वहीं जयपुर ने आठवां स्थान प्राप्त किया है, बीकानेर ने चौदहवां स्थान प्राप्त किया है, कोटा ने इक्कीसवां स्थान प्राप्त किया है, अजमेर ने पच्चीसवां स्थान प्राप्त किया है। और वहीं अगर बात करें टोंक सबसे निचले पायदान पर है डेढ़ सौ में से उन्नीस पॉइंट तीन दो अंक के साथ। ठीक है, चलिए मैंने आपको शिक्षा विभाग की जनवरी माह की रैंकिंग बता दी है। ठीक है, चलिए यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं तो आपको पता होना चाहिए। चलिए दोस्तों चौथा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उनचालीसवीं जूनियर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप प्रतियोगिता में जयपुर निवासी राहुल डांगर व सिमरन मेघवांशी ने कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों गुंचा हाल ही में उनचालीसवीं जूनियर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप प्रतियोगिता हुई थी, उसमें दोस्तों राहुल डांगर व सिमरन मेघवांशी ने गोल्ड मेडल जीते हैं। दोस्तों कौन से मेडल? गोल्ड मेडल जीते हैं। इनके बारे में डिटेल से बात करें तो उनचालीसवीं जूनियर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप में जयपुर ने जीते गोल्ड मेडल। ठीक है, उनचालीसवीं जूनियर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप प्रतियोगिता उत्तर प्रदेश के बरेली जिले में 27 से 30 जनवरी 2023 तक आयोजित की गई थी। इस चैंपियनशिप में जयपुर निवासी राहुल डांगर व सिमरन मेघवांशी ने गोल्ड मेडल जीते हैं। ठीक है, जयपुर निवासी विधि शर्मा व भूमिका पहाड़िया ने सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, यानी कि ये अपने बरेली में हुई थी। बरेली बरेली कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है। और ये 27 से 30 जनवरी यानी कि कुल तीन दिन तक चली थी ये प्रतियोगिता। ठीक है, इसमें राहुल डांगर व सिमरन मेघवांशी ने गोल्ड मेडल जीते हैं और वहीं विधि शर्मा भी जयपुर की है और भूमिका पहाड़िया भी जयपुर की है, इन्होंने सिल्वर मेडल जीते थे। ठीक है, इन इस चैंपियनशिप में जयपुर निवासी अरुणा तोंडावत ने ब्रॉन्ज मेडल जीते थे। ठीक है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, गोल्ड मेडल के साथ साथ सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल किन्ने किन्ने जीते थे उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अरुणा तोंडावत ने ब्रॉन्ज मेडल जीते और वहीं पे भूमिका पहाड़िया और विधि शर्मा ने सिल्वर मेडल जीते थे। चलिए बात करते हैं पांचवें महत्वपूर्ण प्रश्न की कि किस जिले में स्टेट रोड सेफ्टी इंस्टीट्यूट बनाने की घोषणा राज्य सरकार ने बजट 2022-23 में की थी? तो दोस्तों अपने जयपुर में बनाने की घोषणा की थी। ठीक है, चलिए आज का आपसे प्रश्न पूछता हूं दोस्तों मैं, जिसका सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है कि द्वितीय विश्व युद्ध में भाग लेने वाले सिपाही बोयतराम डूडी का 100 साल की उम्र में 30 जनवरी 2023 को निधन हो गया, उनका संबंध कौन से जिले से है? इसका सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। जिसका भी सही जवाब आएगा उसका नाम मैं कल Rajasthan Current Affairs की 3 फरवरी की वीडियो में जरूर लूंगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना अपने दोस्तों में। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए Rajasthan GK training Telegram channel को सब्सक्राइब कर लो या ज्वाइन कर लो, ठीक है, और वहां से आप फ्री में पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।